नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में एसएससी के प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए जो है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के 200 जो है टॉप 20 क्वेश्चन करने वाले हैं, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा जो है एसएससी के एग्जाम में रिपीट हुआ। और चाहे आपका कोई भी एग्जाम है एसएससी का, एमटीएस का, जीडी का, सीजीएल का, सीएचएसएल का, सभी में जो है ये प्रश्न जो है बार बार रिपीट होता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो सभी प्रश्न जो है कितने बार रिपीट हुआ। और जो भी एमटीएस का एग्जाम चल रहा है उसमें जो है यही प्रश्न जो है बार बार घूम के आ रहा है। आप आगे जब देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा इसमें जो सभी प्रश्न जो है अभी एग्जाम में आ रहा है। जो लोग नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आपको इसी प्रकार जो है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के बाद इडियम, फ्रेज, सिनोनिम, एंटोनिम और स्पेलिंग एरर के सभी जो है टॉप, टॉप जो है 200 क्वेश्चन करा देंगे, इसलिए चैनल के साथ जरूर जुड़ जाइएगा। और एनालिसिस का वीडियो जाकर देख लीजिएगा, एमटीएस का जो प्लेलिस्ट बना हुआ है उसमें सभी पड़ा हुआ है, जाकर सभी वीडियो को देखते रहिएगा। तो चलिए शुरू कर सबसे पहला क्वेश्चन पर आते हैं। पहला क्वेश्चन जो दिया गया है, a person who loves all mankind, someone who freely gives money and help to people who need it. इसका मतलब होता है मानव प्रेमी या परोपकारी को फिलेंथ्रोपिस्ट कहा जाता है। Person who loves all mankind philanthropist कहलाता है। दूसरा क्वेश्चन देखिए, an inscription on a tombstone in the memory of the person who has died, मतलब समाधि के लेखक को क्या कहा जाता है? एपिटेफ कहा जाता है। An inscription on a tombstone in the memory of the person who has died epitaph कहलाता है। यानी किसी भी समाधि के ऊपर लेख लिखा जाता है उसे जो एपिटेफ कहा जाता है। थर्ड क्वेश्चन देखिए, something no longer in use, यानी जो पुराना चीज़ होता है, जो अपरिचित होता है, जिसे यूज नहीं कर सकते, उसे एब्सोलेट कहा जाता है। फोर नंबर क्वेश्चन देखिए, hand writing which is difficult और इम्पॉसिबल टू, यानी कि ऐसी जो, जो है लेखक जिसे पढ़ा नहीं जा सकता उसे जो है इलिजिबल कहा जाता है, यानी अपठनीय कहा जाता है। पाँच नंबर क्वेश्चन देखिए, something that can not be avoided certain to happen, यानी जिसे कभी टाला नहीं जा सकता उसे जो है इनएविटेबल कहा जाता है, यानी अटल हो जाएगा। छः नंबर क्वेश्चन देखिए, a place for keeping the birds in a confined place aviary कहलाता है, यानी पक्षियों के जो रखने का स्थान होता है या उसे चिड़ियाघर कहा जाता है, उसे एवियरी कहा जाता है। Belonging to the same time a person living in the same age with another, उसे कंटेम्पोररी कहते हैं। समकालीन जो होता है, जो व्यक्ति एक ही समय में चल रहा होता है युग, उसे कंटेम्पोररी कहा जाता है। आठ नंबर क्वेश्चन देखिए, a person who can endure pain और hardship without showing his feeling या कंप्लेनिंग, स्टोइक कहलाता है, यानी कि सहनशील या भावहीन व्यक्ति को स्टोइक कहा जाता है। नाइन नंबर क्वेश्चन देखिए, one who does not believe in the existence of God, यानी भगवान में विश्वास नहीं करने वाले को नास्तिक कहा जाता है, यानी एथिस्ट इंग्लिश में हो जाएगा। और यह प्रश्न जो है पूछा गया एमटीएस में है। A person who draws और मेक अ मैप्स कार्टोग्राफर कहलाता है, यानी जो मानचित्रकार को कार्टोग्राफर कहा जाता है। और यहाँ पर आप साइड में देख सकते हैं ये कितने बार जो एग्जाम में रिपीट हुआ है।
An extreme fear of being in a small confined place, यानी छोटे जगह में होने का जो है डर होता है उसे क्लेस्ट्रोफोबिया कहा जाता है। बारह नंबर क्वेश्चन देखिए, वन हु नोज एवरीथिंग, यानी जो ऐसा व्यक्ति जो सब कुछ जानता है उसे जो है ओमनीसाइंट कहा जाता है, नहीं सर्वज्ञानी कहलाता है। तेरह नंबर क्वेश्चन देखिए, a solution for all difficulties और डिजीज पैनेसिया कहलाता है, यानी रामबाण इलाज को पैनेसिया कहा जाता है। ये भी जो है एमटीएस में आया हुआ प्रश्न है। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन देखिए, a person who knows and is able to use several language polyglot कहलाता है, यानी बहुभाषी व्यक्ति को जो बहुत सारी भाषाओं को बोल सकता है उसे पॉलीग्लोट कहा जाता है। और ये भी जो एमटीएस में पूछा गया प्रश्न है, इसमें जो है मोनोलॉग पूछा गया था और बाइलिंगुअल पूछा गया था। आगे की शिफ्ट में जो पॉलीग्लोट जरूर आने वाला है। एन अरेंजमेंट ऑफ इवेंट और dates in the order of their occurrence, इसका मतलब क्या हो जाएगा, कालक्रम होता है, क्रोनोलॉजी कहलाता है, यानी डेट के जो सभी कालक्रम होता है उसे क्रोनोलॉजी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a speech और a presentation made without previous preparation, उसे जो है एक्सटेम्पोर कहलाता है, यानी बिना तैयारी के एक्सटेम्पोर कहलाता है। सत्रह नंबर क्वेश्चन देखिए, one who is difficult to please fastidious कहता है, यानी जिसे जो है समझाना उझाना जो बहुत मुश्किल हो उसे जो तुनक मिजाज या फास्टिडियस स्टबॉर्न कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, an imaginary society where everything is perfect and everyone everyone is happy, a place for ideal perfection specially in laws governmental and social condition, उसे जो ऑटोपिया कहलाता है, यानी आदर्शवादी काल्पनिक समाज को ऑटोपिया कहलाता है, जहां पर सब कुछ एकदम परफेक्ट हो। उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखिए, one who plays for pleasure rather than as a profession, यानी जो ऐसा व्यक्ति जो शौकीन हो उसे जो एमेच्योर कहलाता है, यानी शौकीन या अनुभवीहीन व्यक्ति को एमेच्योर कहा जाता है। अगर पूछा जाए आपको एग्जाम में दो प्रकार से पूछ सकता है, जैसे a person who is neither well experienced nor professional, उसे जो है एमेच्योर कहा जाएगा। बीस नंबर क्वेश्चन देखिए, able to use the left hand and right hand equally well, ऐसा व्यक्ति जो दोनों हाथों कुशल उसे एम्बीडेक्स्ट्रस कहा जाता है। A person who attacks another criticizes cherished belief और इंस्टीट्यूशन, उसे जो है आइकोनोक्लास्ट कहा जाता है, रिवाज तोड़ने वाले को आइकोनोक्लास्ट कहा जाता है। बाईस नंबर क्वेश्चन देखिए, one who can not make mistake, यानी ऐसा व्यक्ति जो कभी गलती नहीं करता हो उसे इनफॉलिबल कहा जाता है, यानी अचूक को इनफॉलिबल कहा जाएगा। तेईस नंबर क्वेश्चन देखिए, someone who makes charitable donation intended to the welfare of other people, altruist कहलाता है, यानी परोपकारी व्यक्ति को अल्ट्रुइस्ट कहा जाता है, जो दूसरे की भलाई के बारे में सोचता रहता है और करता है।
चौबीस नंबर क्वेश्चन देखें, the place where public government और हिस्टोरिकल रिकॉर्ड आर केप्ट आर्चीव कहला, यानी अभिलेखागार को आर्चीव कहा है, जहाँ जो सभी सरकारी जो दस्तावेज को रखा जाता है उसे आर्चीव कहा जाता है। और यहाँ पर देख सकते हैं ये सभी प्रश्न जो कितने बार रिपीट हुआ है। पच्चीस नंबर क्वेश्चन देखिए, अ पर्सन हु लव्स और कलेक्ट बुक्स बिब्लियोफाइल कहलाता है, यानी पुस्तक प्रेमी को जो है हमेशा बुक किताबों को संग्रह करता रहता है उसे बिब्लियोफाइल कहा जाता है। The murder of a whole race और a group of people genocide कहलाता है, नरसंहार को जो जेनोसाइड कहा जाता है। A sound that can not be hear inaudible कहलाता है, यानी अश्रव्य ध्वनि को जो है इनऑडिबल कहा जाता है, यानी जिसे सुना ना जा सके। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन देखिए, one who can not be corrected या one who is beyond reform, यानी जिसे सुधारा ना जा सके उसे इनकोरिजिबल यानी कि असंशोधनीय कहा जाता है। उनतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, a person who writes and edit dictionary उसे जो है लेक्सिकोग्राफर कहा, यानी शब्दकोश के लेखक को लेक्सिकोग्राफर कहा जाता है। तीस नंबर क्वेश्चन देखिए, समवन वर्किंग और एक्टिंग मेरली फॉर मनी और अदर अवार्ड्स या soldier who fights for the stake of money उसे जो है मर्सनरी कहा जाता है, यानी किराए के सैनिक को मर्सनरी कहा जाता है। इकतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, a person who hates and avoid other people misanthrope कहलाता है, यानी मानव द्वेषी व्यक्ति को जो दूसरे से नफरत करता है उसे मिसेंथ्रोप कहा जाता है। बत्तीस नंबर क्वेश्चन देखिए, sentimental longing for a period in the past nostalgia कहलाता है, अतीत की घटनाओं की यादों को नॉस्टैल्जिया कहा जाता है। तैंतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, animal that can live both on land and water, ऐसा जानवर जो जमीन के साथ साथ जल में भी रह सकता है उसे जो है एम्फीबियन कहा, यानी उभयचर जंतु कहा जाता है। The life history of a person written by himself autobiography कहलाता है, यानी आत्मकथा को ऑटोबायोग्राफी कहा जाता है। A person who eats human flesh cannibal कहलाता है, नरभक्षक को जो है कैनिबल कहलाता है। और ये जो एमटीएस एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, आप लोग जाकर देख लीजिएगा। इंग्लिश का अगर एनालिसिस आपको मिल रहा है, मैं नहीं कराया हुआ, जाकर आप देख लीजिए, कैनिबल ये पूछा गया प्रश्न है। A person employed to drive a drive a private और हायर्ड कार उसे जो है चौफर कहा जाता है, यानी मोटर चालक को चौफर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the scientific study of worms and insect जो है उस एंटोमोलॉजी कहला, यानी कीट विज्ञान को एंटोमोलॉजी कहा जाता है। अड़तीस नंबर क्वेश्चन देखिए, one who is unable to pay debts insolvent कहलाता है, यानी दिवालिया को इंसॉल्वेंट या बैंकरप्ट कहा जाता है, जो अपना जो है सभी जो है चुकता नहीं कर सकता है लोन, उसे जो इंसॉल्वेंट या बैंकरप्ट कहा जाएगा। A person with strong desire to steal kleptomania कहलाता है, चोरी करने की बीमारी क्लेप्टोमेनिया कहलाता है। गवर्नमेंट और rule by a small group of people oligarchy कहलाता है, यानी अल्पतंत्र जैसे बहुत कम जो है व्यक्तियों के लोकतंत्र को ओलिगार्ची कहा जाता है।
One who is all powerful omnipotent कहलाता है, सर्वशक्तिमान को ओमनीपोटेंट कहा जाता है। बयालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, a person who collects और स्टडीज स्टैम्प फिलेटेलिस्ट कहलाता है, डाक के टिकट को संग्राहक को फिलेटेलिस्ट कहा जाता है। A person who never takes alcoholic drink teetotaler कहा जाता है, पूर्णतः जो मद्य त्यागी जो कभी शराब नहीं पीता उसे टीटोटोलर कहा जाता है। समवन हैविंग मेनी स्किल उसे जो वर्सेटाइल कहा यानी सर्वगुण संपन्न को वर्सेटाइल कहा जाता है। A person who believes that laws and government are not necessary उसे एनार्किस्ट कहा यानी अराजकतावादी को एनार्किस्ट कहा जाता है। The art of beautiful handwriting को कैलीग्राफी कहा यानी सुलेख जो अच्छी तरीके से लिखता हो उसे कैलीग्राफी कहा जाता है। A group of stars that form a shape in the sky and has a name उसे कॉन्स्टिलेशन कहा है, नक्षत्र को कॉन्स्टिलेशन कहा जाता है। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, a animal that lives in group या tending to associate with other of one's kind उसे जो है ग्रीगेरियस कहा, यानी झुंड में रहने वाले को ग्रीगेरियस कहा जाता है। उनचास नंबर क्वेश्चन देखिए, a quiet person who is more interested in his own thought and feeling than in spending time with other people introvert कहलाती है, अंतर्मुखी व्यक्ति को इंट्रोवर्ट कहा जाता है। पचास नंबर क्वेश्चन देखिए, a पे sorry a piece of land या garden in which fruit trees are grown उसे ऑर्चार्ड कहा, यानी फलोद्यान को ऑर्चार्ड कहा जाता है। इक्यावन नंबर क्वेश्चन देखिए, फिट टू ड्रिंक जो है पोर्टेबल कहा जाता है, यानी पीने योग्य को पोर्टेबल कहा जाता है। और अगर यहाँ पर आप पोर्टेबल रहता तो वो कैरी के संबंध में आ जाएगा, जब भी किसी चीज़ को आसानी से उठाया जा सके उसे पोर्टेबल कहा जाता है। इन दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा, नहीं तो एग्जाम में बहुत गलत होता है। A person who helps another to commit a crime to do something morally wrong accomplice कहलाता है, यानी सह अपराधी, यानी किसी भी अपराध में सहभागी को जो है अपराधी सह अपराधी माना जाता है उसे एकम्प्लिस कहा जाता है। तिरपन नंबर क्वेश्चन देखिए, one who is not sure about God existence agnostic कहलाता है, ईश्वर के बारे में संशयवादी व्यक्ति को एग्नोस्टिक कहा जाता है। यानी संशयवादी के मतलब ये समझ लीजिए वो भगवान विश्वास करता भी है तो संदेह के आधार पर उसे एग्नोस्टिक कहा जाता है। चौवन नंबर क्वेश्चन देखिए, अब पार्शियल और total loss of memory amnesia कहलाता है, भूलने की बीमारी को एमनेसिया कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a situation in a country and organisation it is in which there is no government government order और या कंट्रोल एनार्की कहलाता है, यानी कि अव्यवस्था या अराजकता को एनार्की कहा जाता है।
छप्पन नंबर क्वेश्चन देखिए, a person who regards the whole world as his country या one who is a citizen not of of a country but of the world, cosmopolitan कहा यानी समस्त संसार या विश्व के नागरिक जो है कहलाता है वो कॉस्मोपॉलिटन कहते हैं, सभी देशों को अपना समझने वाला कॉस्मोपॉलिटन कहलाता है। A person who leaves his country to live in another, immigrant कहलाता है, यानी अपने देश को छोड़ने वाला व्यक्ति इमिग्रेंट कहलाता है। Lasting for a very short time ephemeral कहलाता है, यानी क्षणिक समय को इफेमरल कहा जाता है। To free somebody from all blame exonerate कहलाता है, यानी दोष मुक्त व्यक्ति को एक्सोनरेट कहा जाएगा। One who is easily deceived उसे गलीबल कहा जाएगा, जिसे आसानी से ठगा जा सके, भोला भाला को गलीबल कहा जाएगा। Holding an office without receiving a pay honorary कहलाता है, अवैतनिक कहलाता है। A person who suffers from an imaginary illness या a person who is abnormally anxious about his health hypochondriac कहलाता है, रोग भ्रमी को हाइपोकॉन्ड्रियक कहलाता है। A person pretending to be somebody he is not hypocrite कहलाता है, पाखंडी को हाइपोक्राइट कहा जाता है। That which can not be conquered invincible कहा जा सके, उसे अजय को इनविंसिबल कहा जाएगा। पैंसठ नंबर क्वेश्चन देखिए, a place where money is coined by authority of the government mint कहलाता है, यानी टकसाल को जो है मिंट कहा जाता है, जहाँ सिक्कों को ढाला जाता है उसे मिंट कहा जाता है। छियासठ नंबर क्वेश्चन देखिए, a person who admires himself या herself too much specially his appearance narcissist कहलाता है, आत्ममोही को नार्सिसिस्ट कहा जाता है। Well known for being bad a person of evil reputation notorious कहलाता है, यानी कुख्यात व्यक्ति को नोटोरियस कहा जाता है। A person who collects coin numismatist कहलाता है, यानी मुद्रा शास्त्री को यानी सिक्कों को जो है कलेक्ट करता है उसे नुमिस्मेटिक्स कहा जाता है। उनहत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए, a large number of fish swimming together shoal कहलाता है, मछलियों के समुदाय या समूह को सोल कहा जाता है। A place where bees are kept apiary कहा जाता है, मधुमक्खियों के पालने के स्थान को एपियरी कहा जाता है। अगर पक्षियों का पूछा जाए तो एवियरी हो जाएगा। A military structure where arms and ammunition and other military equipment are stored arsenal कहलाता है, यानी शस्त्रागार को आर्सेनल कहा जाता है। The story of a person life written by somebody else biography कहलाता है, यानी जीवनी जो है किसी दूसरे व्यक्ति द्वारा किसी के बारे में लिखा जाता है उसे बायोग्राफी कहा जाता है, यानी जीवनी हो जाएगा। अगर यहीं पर आत्मकथा रहे तो उसे ऑटोबायोग्राफी कहा जाता है, यानी जो खुद के द्वारा लिखा जाए उसे ऑटोबायोग्राफी कहा जाता है।
House or shelter of a gypsy, a group of people specially traders or pilgrims travelling together across a desert, उसे कारवा कहा जाता है, यानी काफिला को कारवा कहा जाता है। A person who knows all a lot about things like food, music and art, connoisseur कहलाता है, यानी विशेषज्ञ पारखी को कोनवाइजर कहा जाता है। Man behaving more like a woman than as a man, effeminate कहलाते हैं। नारी जैसा प्रतीत होने वाले व्यक्ति को इफेमिनेट कहा जाता है। A person that express lament for the dead, elegy कहलाता है। शोक गीत को जो है जब किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो गीत गाया जाता है उसे इलगी यानी शोक गीत कहा जाता है। और short speech at the end of a play epilogue कहलाता है, यानी उपसंहार को इपीलॉग कहा जाता है। A person who believes that all event are predetermined और सब्जेक्ट टू फेट, इसे क्या कहते हैं? फेटलिस्ट कहलाता है, यानी भाग्यवादी को फेटलिस्ट कहा जाता है। उन्नासी नंबर क्वेश्चन देखिए, a person who sells and arrange cut flower florist कहलाते हैं। फूल वाले को फ्लोरिस्ट कहा जाता है। Extreme fear of water hydrophobia कहलाता है, पानी के डर को हाइड्रोफोबिया कहा जाता है। A plan of a journey including the route and the place that will visited itinerary कहलाता है, यात्रा कार्यक्रम को इटिनरी कहा जाता है। A copy of a book, piece of music, etc. before it has been printed, a paper written by hand, manuscript कहलाता है। हस्तलिखित यानी हाथ से लिखी हुई चीज को मैन्युस्क्रिप्ट कहा जाता है। A person who dislike women misogynist कहलाता है, स्त्री द्वेषी को मिसोगाइनिस्ट कहा जाता है। A person who walk on foot and not travelling in a vehicle pedestrian कहलाता है, पैदल यात्री को पेडेस्ट्रियन कहा जाता है। A person who always expect bad thing to happen or something not to be successful pessimist कहा जाता है। निराशावादी को पेसिमिस्ट कहा जाता है। अगर यहाँ पर आशावादी होगा तो ऑप्टिमिस्ट हो जाएगा। Occurring or coming into existence after a person death posthumous कहलाता है। मरणोपरांत को पोस्थुमस कहा जाता है। The murder of a king regicide कहलाता है। राजा हत्या को रेजिसाइड कहा जाता है। Someone who walks about in sleep somnambulist कहलाता है। नींद में चलने वाले को सोमनैम्बुलिस्ट कहा जाता है। अगर यहीं पर रह जाए नींद में बोलने वाले को सोमनेलोक्विस्ट कहा जाता है। The scientific study of sound को एकोस्टिक्स कहा जाता है। ध्वनि विज्ञान को एकोस्टिक्स कहा जाता है। नब्बे नंबर क्वेश्चन देखिए, the money paid to former wife husband और partner when the marriage is end alimony कहलाता है। यानी छोड़े हुए साथी के लिए गुजारा भत्ता को एलिमनी कहा जाता है। जब भी कोई जो डिवोर्स होता है तो उसे पत्नी को दिया जाने वाले धन को एलीमनी कहा जाता है। The study of human race specially of the origin, development, custom and beliefs, anthropology कहा जाता है। मानव विज्ञान को एंथ्रोपोलॉजी कहा जाता है। A glass tank where fish and water plants are kept aquarium कहलाते हैं। मछली के घर को एक्वेरियम कहा जाता है और आप लोगों ने एक्वेरियम देखा ही होगा। A person who is chosen to settle a disagreement, a person appointed by two parties to resolve a dispute, arbitrator कहलाते हैं। पंच या मध्यस्थ को आर्बिट्रेटर कहा जाता है। जब भी कोई दूसरे दो व्यक्तियों के बीच झगड़ा होता है उसमें बीच में जो बचाव करने वाले मध्यस्थ होता है उसे आर्बिट्रेटर कहा जाता है। The study of human history and pre history through the excavation of site archaeology कहलाता है। पुरातत्व को आर्कियोलॉजी कहा जाता है। A government by the nobles या government by a person of highest social order aristocracy कहलाता है। श्रेष्ठ जनों द्वारा राज्य शासन को एरिस्टोक्रेसी कहा जाता है। हार्ड बट इजिली ब्रोकन या liable to break easily brittle कहलाता है। यानी आसानी से कोई चीज़ टूट जाए उसे ब्रिटल कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एन असेंबली ऑफ वर्शिपर्स या group of people who have come together in a religious building for worship and prayer, congregation कहा, धार्मिक सभा को कांग्रीगेशन कहा जाता है। अ कीपर और कस्टोडियन ऑफ ए म्यूजिक या अदर कलेक्शन क्यूरेटर कहलाते हैं। संग्रहालय अध्यक्ष को क्यूरेटर कहा जाता है। The scientific study of skin disease dermatology कहलाता है। त्वचा विज्ञान को डर्मेटोलॉजी कहा जाता है। कॉजिंग और एंडिंग डेथ फेटल कहलाता है, यानी घातक को फेटल कहा जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सभी प्रश्न कितने बार एसएससी के एग्जाम में रिपीट हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, one who eats too much उसे ग्लटन कहा जाता है, खाऊ या पेटू व्यक्ति को ग्लटन कहा जाता है। A person who can not read और राइट इलिटरेट कहा जाता है, अनपढ़ व्यक्ति को इलिटरेट कहा जाता है। The condition of being unable to sleep over a period of time insomnia कहा जाता है, अनिद्रा को इंसोमेनिया कहा जाता है। A person who supervises during an examination invigilator कहा जाता है, निरीक्षक को इन्विजिलेटर कहा जाता है। जब भी आप एग्जाम देने जाते होंगे एसएससी या किसी भी और का, तो आपके सामने जो इन्विजिलेटर आता है जो आपको सभी चीज़ों को बारीकी से बताता है और जो आपसे साइन करवाता है और हर चीज़ को बारीकी से आपको बताता है, उसे इन्विजिलेटर कहा जाता है। That through which light can not pass opaque कहलाता है, अपारदर्शी को ओपेक कहा, जिसे कभी भी कुछ भी पार नहीं देखा जा सके उसे ओपेक कहा जाता है। वायोलेशन ऑफ समथिंग होली और सेक्रेड सेक्रिलेज कहा जाता है, यानी अपवित्रीकरण को सेक्रिलेज कहा जाता है। Speech made to one self soliloquy कहलाते हैं, आत्मभाषण को सोलीलोकी कहा जाता है।
One who lends money on high rates of interest usurer कहलाता है, सूदखोर को यूजरर कहा जाता है। One who offers one services without being forced volunteer कहा यानी स्वयं सेवक को वॉलंटियर कहा जाता है। To give up one's authority और थ्रोन एब्डिकेट कहलाता है, यानी अपना पद या दावा को छोड़ देना एब्डिकेट कहा जाएगा। A publication containing astronomical or meteorological annual calendar that contains important date and time almanac कहलाता है, पंचांग को एल्मेनेक कहा जाता है। 112 नंबर क्वेश्चन देखिए, capable of being understood in either of two or more possible senses and therefore not definite, ambiguous कहलाता है, यानी संदिग्धार्थी या अस्पष्ट को एम्बिगुअस कहा जाता है, जिसे सही से स्पष्ट दिखाई न दे उसे एम्बिगुअस कहा जाता है। 113 नंबर देखिए, whose name are not known या एन अननोन ऑथर को एनोनिमाउस कहा जाता है, बेनाम या गुमनाम को एनोनिमाउस कहा जाता है। A person who renounce a religious or political belief or principle apostate कहलाता है, धर्म त्यागी को एपोस्टेट कहा जाता है। One who makes an official examination of account या फिनेंशियल रिकॉर्ड ऑडिटर कहलाता है, हिसाब किताब की जांच करने वाले को ऑडिटर कहा जाता है। A person who can speak only two language उसे बाइलिंगुअल कहा जाता है, उसे जो है द्विभाषिक हो कहा जाएगा, और ये जो है एमटीएस के एग्जाम में रिपीट हुआ है। Words uttered impiously about God, the act of speaking irreverently about a sacred thing, उसे ब्लास्फेमी कहा जाता है, ईश्वर की निंदा करने वाले को ब्लास्फेमी कहा जाता है। The scientific study of plants and their structure को बॉटनी कहा, यानी वनस्पति विज्ञान को बॉटनी कहा जाता है, और जंतु विज्ञान को बायोलॉजी कहा जाएगा। सॉरी, बायोलॉजी में तो दोनों आ जाएगा, जूलॉजी हो जाएगा। An arrangement of flower that is usually given as a present bouquet कहलाता है, गुलदस्ता को बकेट कहा जाता है। A person that one work with at the same place in a profession और ए बिजनेस कॉलेजियो कहलाता है, यानी सहकर्मी को कॉलीग कहलाता है। Gradual recovery of a health and strength convalescence कहलाता है, बीमारी से ठीक होने वाले के समय को कॉन्वालेसेंस कहा जाता है। A person who readily believes other easily credulous कहलाता है, भोले भाले को क्रेडुलस या गलीबल कहा जाता है। और doctor who studies and treats skin disease dermatologist कहलाता है, त्वचा विशेषज्ञ डॉक्टर को डर्मेटोलॉजिस्ट कहा जाता है। और thing fit to be eaten edible कहलाता है, यानी खाद्य को यानी जिसे खाया जा सके उसे एडिबल कहा जाता है। Widespread outbreak of a disease which affect large population at the same time epidemic कहलाता है, महामारी को एपिडेमिक कहलाता है। अगर ओवरऑल पूरे वर्ल्ड में फैल जाए उसे पेंडेमिक कहा जाता है। A person who motivated by irrational enthusiasm उसे फैनेटिक कहलाता है, कट्टरपंथी को फैनेटिक कहलाता है।
The plants and vegetation of a particular region flora कहा जाता है, वनस्पति को फ्लोरा कहा जाता है। अगर यहीं पर जानवर से रिलेटेड रहे तो उसे फौना कहा जाता है। A person who has escaped from captivity और इज इन हाइडिंग फ्यूगिटिव कहलाता है, भगोड़ा को फ्यूगिटिव कहा जाता है। The study of earth including the origin and history of the rocks and the soil which is the earth is made geology कहलाता है, भूगर्भ शास्त्र को जियोलॉजी कहा जाता है। That which can not be believed incredible कहलाता है, अविश्वसनीय को इनक्रेडिबल कहा जाता है। इनकैपेबल ऑफ फीलिंग टायर्ड और एग्जॉस्टेड इनडिफेटिगेबल कहा जाएगा, न थकने वाले को इनडिफेटिगेबल कहा जाता है। डैट कैन बर्न या कैचेज फायर इजली इनफ्लेमेबल कहा जाता है, यानी ज्वलनशील व्यक्ति को, सॉरी ज्वलनशील चीज़ों को इनफ्लेमेबल कहा, जिसे आसानी से आग पकड़ ले उसे इनफ्लेमेबल कहा जाता है। That which can not be called back irrevocable, irrevocable कहा जाता है, यानी अटल को इरिवोकेबल कहा जाएगा। Giving undue favour to one's own kith and kin nepotism कहलाता है, भाई भतीजावाद को नेपोटिज्म कहा जाता है। 135 नंबर क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर थोड़ा आपको साफ सा नहीं दिख रहा होगा, फिर भी मैं बोल रहा हूँ, आप सा-, सुन लीजिएगा, बस आपको काम चल जाएगा। A person who is in new to profession without training और एक्सपीरियंस इन ए स्किल और सब्जेक्ट नोवाइस कहलाता है, नौसिखिया को नोवाइस कहा जाता है। द स्टडी और collection of a coins numismatics कहलाता है, यानी मुद्रा शास्त्र को न्यूमिस्मेटिक्स कहा जाता है। और notice of a person death obituary कहलाता है, शोक संदेश होता है। जब भी किसी व्यक्ति की मृत्यु होता है तो अखबार या किसी न्यूज में आप लोगों को शोक संदेश दिया जाता है, उसे जो ओबिचुअरी कहा जाता है। One who see bright side of thing optimist कहलाता है, आशावादी को ऑप्टिमिस्ट कहा जाता है। A person who opposes war और यूज ऑफ मिलिट्री फोर्सेज उसे पैसिफिस्ट कहा, यानी शांतिवादी को पैसिफिस्ट कहा जाता है। A person who does not like, understand और enjoy the beauty of art, literature, literature और म्यूजिक ईटीसी फिलिस्तीन कहा जाता है, यानी अशिक्षित को फिलिस्तीन कहा जाता है। स्टीलिंग ऑफ आइडियाज और writing of someone else plagiarism कहलाता है, यानी साहित्य की चोरी को प्लेगियरिज्म कहा जाता है। Government by the richest people of a country plutocracy कहलाता है, धनिक तंत्र को प्लूटोक्रेसी कहा जाता है। The scientific study of the mind and how it influences behaviour psychology कहा जाता है, मनोविज्ञान को साइकोलॉजी कहा जाता है। A person who withdraws from the world to live in seclusion and often in solitude recluse कहा जाता है, वैरागी को रिक्लूज कहा जाता है। A close fitting cover for a sword और नाइफ या cover for the blade of a weapon और ए टूल शीथ कहलाता है, यानी म्यान को जो शीथ कहा जाता है, तलवार के जो रखने का जो जगह होता है उसे शीथ कहा जाता है।
Something kept as a reminder of an event souvenir कहलाता है, निशानी को सोवेनीर कहा जाता है। In exactly the same word as were used originally verbatim कहलाता है, शब्द प्रति शब्द को वर्बेटीम कहा जाता है। A person who is no long experienced और प्रैक्टिस इन एन एक्टिविटी वेटेरन कहा जाता है, यानी अनुभवी को वेटेरन कहा जाता है। A decorative ring of flower and leaves को वृत्त कहा, यानी फूलों की माला को वृत्त कहा जाता है। फियर ऑफ ग्रेट हाइट्स को नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फियर ऑफ ग्रेट हाइट्स को एक्रोफोबिया कहते हैं, ऊंचाई के डर को एक्रोफोबिया कहा जाता है। Concern with the beauty और the appreciation of beauty aesthetic कहा जाता है, सौंदर्य संबंधी को एस्थेटिक कहा जाता है। A list of item to be discussed at a meeting agenda कहा, यानी कार्यसूची को एजेंडा कहा जाता है। A medicine to nullify the effect of poison और अनदर मेडिसिन एंटीडोट कहा जाता है, यानी विषनाशक को एंटीडोट कहा जाता है। Animal and plants growing और लिविंग इन और नियर वाटर एक्वेटिक कहा जाता है, जलीय को एक्वेटिक कहा जाता है। One who denies oneself ordinary bodily pleasure ascetic कहा जाता है, यानी सन्यासी को एसेटिक कहा जाता है। अब person engaged in और ट्रेंड फॉर स्पेस फ्लाइट उसे जो एस्ट्रोनॉट कहा है, अंतरिक्ष यात्री को एस्ट्रोनॉट कहा जाता है। The scientific study of celestial bodies like sun, moon, star, planet etc astronomy कहा जाता है, खगोल शास्त्र को एस्ट्रोनॉमी कहा जाता है। A doctor who specialize in the study और ट्रीटमेंट ऑफ हार्ट डिजीज उसे कार्डियोलॉजिस्ट कहा जाता है, हृदय रोग विशेषज्ञ को कार्डियोलॉजिस्ट कहा जाता है। Animal that eat meat carnivorous कहा जाता है, मांसभक्षी जानवर को कार्निवोरस कहा जाता है। A place where gambling games are played casino कहलाता है, जुआ खाना को कैसीनो कहा जाता है। A list और कलेक्शन ऑफ बुक और इंफॉर्मेटिव ग्राफिक्स कैटलॉग कहलाता है, सूची को कैटलॉग कहा जाता है। और फनरल प्रोसेशन को कॉटेज कहा जाता है, शव यात्रा को कॉटेज कहा जाता है। सेंटर ऑफ अट्रैक्शन साइनोस्योर कहा जाता है, आकर्षक बिंदु को साइनोस्योर कहा जाता है। और leader who sways his follower by his oratory demagogue कहलाता है, जनोत्तेजक नेता को डिमेगोग कहा जाता है। The study of population and its dynamics demography कहा जाता है, जनसांख्यिकी को डेमोग्राफी कहा जाता है। A large bedroom for a number of people in a school और इंस्टीट्यूशन डोरमिटोरी कहलाता है, शयनगार को डोरमिटोरी कहा जाता है। A game in which no one wins draw कहलाता है, अनिर्णीत कहलाता है, यानी जो कभी मैच होता है तो दोनों के बीच जो अगर निर्णय न निकले उसे ड्रॉ कहा जाता है। A book or set of books giving information about all areas of knowledge encyclopedia कहा जाता है, विश्वकोश को इंसाइक्लोपीडिया कहा जाता है। Murder of one's brother or sister fratricide कहलाते हैं, भाई की हत्या को फ्रेट्रीसाइड कहा जाता है। A very small village hamlet कहा जाता है, छोटा गांव को हैमलेट कहा जाता है। A building in which aircraft are housed hangar कहा जाता है, विमानशाला को हैंगर कहा जाता है। All things or people of the same or similar kind of nature homogeneous कहा जाता है, सजातियों को होमोजीनियस कहा जाता है। और the study of growing garden plant horticulture कहा जाता है, उद्यान विज्ञान को हॉर्टिकल्चर कहा जाता है। That which can not be satisfied insatiable कहा, यानी लालची को या असंतुष्ट व्यक्ति को इनसेटिएबल कहा जाता है। Someone who is killed fighting for the cause of religious or faith martyr कहा जाता है, यानी शहीद को मार्टियर कहा जाता है। A place for keeping dead bodies before burial और क्रीमेटेशन मॉर्चुरी कहलाता है, शव गृह को मॉर्चुरी कहा जाता है। प्रेजेंट एवरीवेयर को ओमनी प्रेजेंट कहा जाता है, सर्वव्यापक कहलाएगा। The scientific study of birds ornithology कहा जाता है, पक्षी विज्ञान को ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है। A fictitious name specially one assumed by an author pseudonym कहा जाता है, उपनाम को स्यूडोनोम कहा जाता है। Dress with medals ribbons worn at official ceremony या सिंबल ऑफ रॉयल्टी रिगेलिया कहलाता है, यानी राज्य चिन्ह, पदवी चिन्ह या पदक को रिगेलिया कहा जाता है। A person very reserve in speech reticent यानी कि अल्पभाषी कहा जाता है। One who helps a person in need Samaritan कहलाता है, नेक आदमी को सेमेरिटन कहा जाता है। An office with high salary but no work जो है साइनेश्योर कहा, यानी आराम की नौकरी को साइनोश्योर कहा जाता है। The study of the nature of good and religious belief या द स्टडी ऑफ रिलीजन को थियोलॉजी कहा जाता है, यानी ब्रह्म ब्रह्म विद्या या धार्मिक विश्वास का अध्ययन थियोलॉजी कहा जाता है। A place where animal are slaughtered for consumption of food abattoir कहा जाता है, यानी कसाई खाना कहा जाता है। An official pardon the formal act of liberating someone amnesty यानी कि राज क्षमा कहा जाता है। और system of government of a country which one person has complete power autocracy यानी कि तानाशाही को ऑटोक्रेसी कहा जाता है। A large bundle bound for storage और ट्रांसपोर्ट बेल कहलाता है, यानी गट्ठर को बेल कहा जाता है। One who is unable to pay his debt bankrupt या इंसॉल्वेंट कहलाता है, दिवालिया को बैंकरप्ट या इंसॉल्वेंट कहा जाता है।
An instrument used for measuring atmospheric pressure barometer कहा है, वायु दाब मापक को बैरोमीटर कहा जाता है। A group of girls, boys, birds E T C bevy कहलाता है, झुंड को बेवी कहा जाता है। A list of the books refer to in a scholarly work bibliography यानी कि संदर्भ संदर्भ ग्रंथ सूची के सब पुस्तकों की सूची को बिब्लियोग्राफी कहा जाता है। A government run by officials in a state bureaucracy यानी कि नौकरशाही कहा जाता है। हार्श और डिस्कॉर्डेंट साउंड या लाउड कंफ्यूजिंग डिसएग्रीएबल साउंड या एन इनकॉन्ग्रुअस और केओटिक मिक्सचर को कैकोफोनी यानी कोलाहल कहा जाता है। A person who is skilled at producing beautiful handwriting calligrapher यानी कि सुलेख कहा जाता है। द आर्ट और प्रोसेस ऑफ ड्राइंग और मेकिंग मैप कार्टोग्राफी कहा यानी कि मानचित्रकारी को कार्टोग्राफी कहा जाता है। One who plans the steps and move in dance को कोरियोग्राफर कहा जाता है यानी कि नृत्य निर्देशक कहा जाता है। Easily spread from one person to another या disease which spread with contact contagious कहलाता है यानी संक्रामक कहा जाता है। One who sneers at the aims and belief of his fellow man या person who believes that only selfishness motives human action cynic यानी कि निंदक या मानव द्वेषी कहा जाता है। A system of government in which all the people of a country या can vote to elect their representative democracy यानी कि लोकतंत्र, प्रजातंत्र या जनतंत्र कहा जाता है। तो ये एसएससी के प्रीवियस एग्जाम के पूरे 200 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक जरूर कर दीजिएगा, अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और इस एक छोटा सा जो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, देखिए इंग्लिश में मुझसे कोई त्रुटि हो गया है या कोई गलत वर्ड पढ़ा गया है या किसी प्रोनाउंसिएशन में गलत हो गया है, इसके लिए आप दिल से माफ़ कर दीजिएगा। देखिए क्योंकि मैं इंग्लिश कराता नहीं हूँ, बस आप लोगों के डिमांड के आधार पर जिसे करा देता हूँ, जिससे आपका एग्जाम में कुछ क्वेश्चन जो जरूर लड़ जाने की संभावना है। इसलिए अगर आप लोग चाहते हैं तो इसका आगे मैं कंटिन्यू कर रखूँगा, अगर मना कीजिएगा तो मैं इसको बंद कर दूंगा, अगर आप सभी पर डिपेंड करता है, ठीक है। और आप सभी लोग जाकर जीएस के जितने भी मैंने अभी तक एनालिसिस कराया हुआ है वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा, आपको बहुत आगे फायदा होने वाला है। और इन सभी का पीडीएफ मैं टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा, वहां से इसको डाउनलोड करके रिवीजन करते रहिएगा। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।